Hello students, welcome to my class. आज हम लोग चैप्टर नंबर नाइन शुरू करने जा रहे हैं, जिसका टॉपिक है परिवार और नातेदारी या Family and kinship. अंग्रेजी शब्द Family लैटिन शब्द फैम्यूलस से निकला है। इस लैटिन शब्द से एक ऐसे समूह का बोध होता है जिसके अंतर्गत माता और पिता, अविवाहित बच्चे, नौकर, यहाँ तक कि दास भी आते हैं। परिवार की प्रमुख विशेषताएँ क्या है हम देख लेते हैं। विवाह संबंध, कुछ आर्थिक व्यवस्था, वंश नाम की एक व्यवस्था, सीमित आकार, एक सामान्य निवास, सार्वभौमिकता, सामाजिक ढांचे में केंद्रीय स्थिति, भावनात्मक आधार, रचनात्मक प्रभाव, सदस्यों का असीमित दायित्व, परिवार की स्थायी और अस्थायी प्रकृति आदि परिवार की प्रमुख विशेषताएँ हैं। वंश नाम के आधार पर पितृवंशी परिवार और मातृवंशी परिवार होते हैं। विवाह संबंध के आधार पर एक विवाही परिवार और बहुविवाही परिवार होते हैं। बहु बहुविवाह परिवार दो प्रकार के होते हैं, एक बहुपत्नी विवाह, बहुपति विवाह परिवार और दूसरा बहुपत्नी विवाह परिवार। तो यहाँ पे हम समझा दें कि पितृवंशी परिवार कहने का मतलब हो गया कि जिस परिवार में पिता के नाम से वंश चलता हो, पिता के बाद पुत्र के नाम से वंश चलता हो। और मातृ परिवार वंशी परिवार उस परिवार को कहेंगे कि जिस परिवार में माता की प्रधानता हो, माता के नाम से वंश चलता हो और माता के बाद उसका अधिकार उसकी पुत्री को प्राप्त होता हो और उसके उसके नाम पे वंश चलता हो, इसे हम मातृवंशी परिवार कहते हैं।
विवाह संबंध के आधार पर एक विवाही और बहुविवाही परिवार होते हैं। एक विवाही परिवार कहने का मतलब है एक व्यक्ति का एक ही की एक ही पत्नी हो या एक पत्नी, एक स्त्री का एक ही पुरुष से विवाह हो तो उसे हम एक विवाही परिवार कहते हैं। और बहुविवाही परिवार वे परिवार होते हैं जिसमें एक पति के अधिक पत्नियाँ हों या एक पत्नी की अधिक पति हों। तो बहुविवाही परिवार भी दो प्रकार के होते हैं, बहुपति विवाही परिवार और बहुपत्नी विवाही परिवार। बहुपति विवाही परिवार में एक स्त्री पति और उसके भाइयों से विवाह करती है तो बहुपति विवाह वो कहलाता है। और बहुपत्नी विवाह वो परिवार हो गया कि एक पुरुष एक से अधिक पत्नी अपने से जब शादी करे और उसके साथ जो परिवार बने उसे हम बहुपत्नी विवाही परिवार कहते हैं। निवास स्थान के आधार पर मातृस्थानीय परिवार यानी माता के स्थान पर रहने वाला परिवार, पितृस्थानीय परिवार यानी पिता के घर आके रहने वाला परिवार तथा नवस्थानीय परिवार होते हैं। नवस्थानीय कहने का मतलब विवाह के बाद लड़ स्त्री और पुरुष जो है माता और पिता के यहाँ नहीं रह करके अन्य किसी स्थान पर रहते हैं, उसे हम नवस्थानीय परिवार कहते हैं। सदस्य संख्या के आधार पर मूल परिवार और संयुक्त परिवार होते हैं। मूल परिवार कहने का मतलब नाभिकीय या छोटा परिवार जिसे हम कहते हैं, जिसमें कम लोग सदस्य होते हैं, माता पिता और उसके अविवाहित बच्चे होते हैं। और संयुक्त परिवार उस परिवार को कहते हैं जिसमें एक परिवार में एक से अधिक या तीन पीढ़ी के सदस्य एक साथ रहते हैं और परिवार का आकार बहुत बड़ा होता है, जिसमें कि तीनों पीढ़ी के लोग साथ साथ रहते हैं, उसे हम संयुक्त परिवार कहते हैं। सत्ता या अधिकार के आधार पर मातृसत्तात्मक परिवार और पितृसत्तात्मक परिवार होते हैं। तो जो मातृवंशी परिवार होते हैं उन्हीं के यहाँ पितृ मातृसत्ता चलती है, मातृ मा, माता का अधिकार चलता है, उत्तराधिकार चलता है। और पितृसत्तात्मक परिवार में पिता का उत्तराधिकारी पिता के नाम पे सत्ता हो, जितना भी राइट है, जो उत्तरदायित्व है वो पिता के हाथ में होता है, उसे हम पितृसत्तात्मक परिवार कहते हैं। प्राणी के परिवार के प्राणीशास्त्रीय कार्य क्या क्या हैं हम देख लेते हैं कि क्या क्या कार्य किए जाते हैं। प्राणीशास्त्रीय कार्य, यौन इच्छाओं की पूर्ति, संतानोत्पत्ति, प्रजाति की निरंतरता। शारीरिक कार्य क्या है देखें, बच्चों का लालन पोषण, शारीरिक रक्षा, भोजन, निवास एवं वस्त्रों की वस्त्रों आदि की व्यवस्था है। आर्थिक कार्य देखें परिवार का क्या है, उत्तराधिकार का निर्धारण, उत्पादक इकाई, आय एवं संपत्ति का प्रबंधन आदि परिवार के आर्थिक कार्य हैं।
आधुनिक युग में परिवार के कार्यों में, परिवार के आकार में, परिवार के सहयोगी आधार में, राज्य द्वारा परिवार के कार्यों का होना, विवाह और विवाहिक वैवाहिक संबंधों में, पति पत्नी के संबंध में, स्त्रियों एवं युवकों की स्थिति तथा अधिकारों आदि में परिवर्तन हो रहे हैं। अब आइए हम देखते हैं नातेदारी व्यवस्था क्या है या kinship क्या है। नातेदारी व्यवस्था से अभिप्राय नातेदारी संबंधों संबंध नातेदारी संबंध कहने का मतलब रक्त संबंधी और विवाह संबंधी दोनों के द्वारा बंधे व्यक्तियों की व्यवस्था से है। रॉबिन फॉक्स के अनुसार नातेदारी की अत्यंत सामान्य परिभाषा यह है कि नातेदारी केवल मात्र स्वजन अर्थात वास्तविक ख्याति अथवा कल्पित कल्पित वाले व्यक्तियों की के मध्य संबंध है। नातेदारी दो प्रकार की होती है। पहला है विवाह संबंधी नातेदारी और दूसरा है रक्त संबंधी नातेदारी। विवाह संबंधी नातेदारी में हम उन लोगों को रखते हैं जब एक व्यक्ति का दूसरे एक जब कहीं भी विवाह के संबंध स्थापित होते हैं तो एक परिवार के सदस्य दूसरे परिवार के सदस्य बन जाते हैं। उनका वैवाहिक संबंध होने के साथ साथ परिवार के लोगों के साथ भी संबंध हो जाता है। तो उसे हम जैसे सास ससुर, जेठ, साली साला, ननद, देवर, ये सब विवाह संबंधी होते हैं, ये हमारे नातेदार बन जाते हैं। और दूसरा है रक्त संबंधी नातेदारी। तो रक्त संबंधी नातेदारी हमें हमें जन्म से ही प्राप्त होती है। जैसे कि माता पिता, भाई बहन, चाचा चाची, चाचा, बुआ, मा, मामा, मौसी, ये सब हमारे रक्त संबंधी हैं, इनसे हमारा खून का रिश्ता है। दादी दादा, नाना नानी, ये सब हमारे, है ना, ये हमारे रक्त संबंधी हैं। तो संबंध हमारे दो प्रकार के होते हैं, एक है वैवाहिक संबंध और दूसरा है रक्त संबंधी संबंध। नातेदारी की श्रेणियाँ होती हैं, प्राथमिक संबंधी, द्वितीयक संबंधी और तृतीयक संबंधी। प्राथमिक संबंधी हम उस प्रकार के संबंधी को कहेंगे जिनसे हमारा डायरेक्ट रिलेशन होता है, जैसे कि माता पिता का आपस का संबंध, पति पत्नी का संबंध और माता पिता का पुत्र के साथ संबंध, तो ये सब भाई बहन का संबंध, तो ये सब जो संबंध है वो प्राथमिक संबंधी कहलाते हैं। द्वितीयक संबंधी हो गए जैसे हमारे चाचा, बुआ, जिसके बीच में एक कोई और पर्सन आता है, मम्मी की बहन यानी हमारी मौसी, तो एक बीच में एक और रिश्ता आता है, इस तरह से हम द्वितीयक संबंधी करते कहते हैं। और इसी प्रकार तृतीयक संबंधी जैसे बुआ के ससुर, मामी के मायके के लोग, इस तरह से जो भी संबंध हो, जिसमें हम लोग मम्मी के तीन, जैसे जैसे हम स्टेप वाइज रिश्ता हमारा दूर होते जाता है, वैसे वैसे प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, चतुर्थक संबंध हमारे बनते जाते हैं। नातेदारी व्यवस्था के सामाजिक प्रकार या महत्व क्या है? सामाजिक व्यवहार के नियमों का निर्धारण होता है इससे, सामाजिक व्यवहार का नियमन होता है, सामाजिक सांस्कृतिक निरंतरता को बनाए रखने में सहायक है, सामाजिक सहायता एवं सुरक्षा प्रदान करना इसकी प्राथमिकता होती है, व्यक्तियों की एकाकीपन की भावना से सुरक्षा मिलती है। किंतु आधुनिक यांत्रिक युग में धीरे धीरे अब नातेदारी संबंध जो हैं वो दुर्बल होते जा रहे हैं। ठीक है, तो यही है हमारा चैप्टर परिवार और नातेदारी। अगले क्लास में हम इससे संबंधित एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।